नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज है टॉप जीके एमसीक्यू सीरीज, और इस सीरीज की आज हम 125वीं क्लास यहाँ पे कवर करेंगे। जैसा आप जानते हैं, इस सीरीज में हम आपके जीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर करते हैं और सिर्फ क्वेश्चन आंसर को कवर नहीं करते, उनके साथ जितने आपके फैक्ट होते हैं उनको भी साथ साथ में कवर करते हुए चलते हैं, जिससे आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी सॉल्व हो जाते हैं और एक्स्ट्रा फैक्ट के माध्यम से आपका रिवीजन भी हो जाता है। अगर आपने इस सीरीज की प्रीवियस क्लासेस को नहीं देखा है, आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, किस राष्ट्रकूट शासक ने एलोरा के पर्वतों को काटकर प्रसिद्ध कैलाश मंदिर का निर्माण करवाया था? तो एलोरा का जो फेमस कैलाश मंदिर है, इसका निर्माण करवाया था राष्ट्रकूट शासकों ने करवाया था। एलोरा की गुफाओं का निर्माण भी किसने करवाया था? राष्ट्रकूटों ने करवाया था। वहीं पर आपका एक प्रसिद्ध मंदिर है जिसे कैलाश मंदिर के नाम से जाना जाता है। यह आपके कृष्ण प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, एलोरा की जो गुफाएं हैं, ये जो कैलाश मंदिर है आपके महाराष्ट्र में पड़ता है। ठीक है, जो एलोरा की गुफाएं हैं ये भी महाराष्ट्र में है। क्वेश्चन आता है यहां पर कितनी गुफाएं हैं, तो यहां पर टोटल 34 गुफाएं हैं। एक पेपर में पूछा गया था इन 34 में कितनी बौद्ध धर्म से संबंधित हैं, कितनी हिंदुओं से संबंधित हैं और कितनी जैन गुफाएं हैं। तो इन 34 गुफाओं को नंबरिंग दी गई है, जैसे गुफा नंबर 1, गुफा नंबर 2, नंबर 3, इस तरीके से 1 से लेकर के 12 तक की जो गुफाएं हैं वो बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। 13 से लेकर के 29 तक की जो गुफाएं हैं ये हिंदू धर्म से संबंधित हैं और जो आपकी 30 से लेकर 34 तक की गुफाएं हैं एलोरा में वो जैन धर्म से संबंधित हैं। कई बार ऐसा क्वेश्चन भी आ जाता है कि एलोरा की गुफाओं का संबंध किस धर्म से है, तो तीनों धर्म से है। ठीक है, नेक्स्ट है, अभिधम्म पिटक किससे संबंधित है? देखिए, बौद्ध धर्म में तीन पीटक हैं जिनको त्रिपिटक कहा जाता है। इन तीन पीटकों में से एक है अभिधम्म पिटक और आपको बताना है इसमें किससे जुड़ी हुई जानकारी है। क्या इसमें बौद्ध धर्म के या बौद्ध संघ के नियमों के बारे में लिखा गया है? क्या इसमें महात्मा बुद्ध के दर्शन जो विचार है, उनके दार्शनिक विचार उनको लिया गया है या उनके उपदेशों को लिया गया है? जो तीन पीटक हैं उसमें अभिधम्म पिटक में महात्मा बुद्ध के दर्शन से जुड़े विषयों को, यानी जो उनके दार्शनिक विचार हैं उनको लिया गया है। ऑप्शन बी यहां पर सही आंसर होगा। नियम और विनियम से संबंधित जो बातें हैं वो आपके विनय पिटक में लिखी गई हैं। ठीक है, तीन पीटक हैं, एक है विनय पीटक, एक अभिधम्म पिटक और एक तीसरा है आपका जिसे कहते हैं सुत्त पीटक।
सुत्त पिटक में महात्मा बुद्ध के उपदेशों को संकलित किया गया है। तो नियम किसमें है? विनय पिटक में। दार्शनिक सिद्धांत किसमें है? अभिधम्म पिटक में। और बुद्ध के उपदेश किसमें है? सुत्त पिटक में। अभी तक आपसे क्वेश्चन आता था कि इनमें से कौन तीन पिटकों में शामिल है, कौन नहीं है। अब इनके अंदर की बात पूछी जाती है कि किसमें क्या बात बताई गई है। ठीक है, किस भाषा में लिखे गए हैं? तो बौद्ध ग्रंथ ज्यादातर आपके पाली भाषा में है, ये तीनों भी आपके पाली भाषा में लिखे गए हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस साम्राज्य ने दिल्ली सल्तनत की इक्ता प्रणाली के समान नायक प्रणाली को अपनाया था? देखिए, इक्ता प्रथा क्या थी कि वेतन के बदले आपको भूमि दी जाती थी। जो भूमि दी जाती थी उसको इक्ता कहते थे, जिसको दी जाती थी उसे इक्तेदार कहा जाता था। ठीक है, इसी से मिलती जुलती एक प्रथा है जिसे कहते हैं नायक प्रणाली। इसमें भी सेम वही कॉन्सेप्ट था कि जो भी सैनिक होते थे, अधिकारी होते थे, उनकी सेवा के बदले उनको भूमि प्रदान करी जाती थी और इस भूमि को जो प्रदान की गई है उसे कहा जाता था अमरम। ठीक है, और जो उस भूमि को प्राप्त करता था उस व्यक्ति को अमर नायक कहा जाता था। तो यही वो नायक प्रणाली थी जिसके बारे में आपसे पूछा गया है कि किससे मिलती जुलती प्रथा है? इक्ता प्रणाली से। यह नायक प्रणाली काकतीय साम्राज्य में भी प्रचलित थी और विजयनगर में तो यह काफी बड़े पैमाने पर चलती थी। तो काकतीय में भी थी, हमने अभी तक पढ़ा है कि विजयनगर में प्रचलित थी, लेकिन अब याद कर लीजिए कि दोनों साम्राज्यों में यह प्रथा प्रचलित थी। तो आपके दो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए कि दिल्ली सल्तनत से मिलती जुलती जो प्रथा है इक्ता प्रणाली से, वो कौन सी है? नायक प्रणाली। कहाँ चलती थी? मुख्य रूप से ये विजयनगर साम्राज्य में थी, लेकिन विजयनगर साम्राज्य से भी पहले ये काकतीय साम्राज्य में भी प्रचलित थी। और क्या प्रथा थी वो हमने यहाँ पर देखा कि भूमि दान में दी जाती थी, भूमि को अमरम कहते थे और भूमि को प्राप्त करने वाले को नायक या अमर नायक कहा जाता था। इसीलिए इस प्रणाली का जो प्रॉपर नाम है वो अमर नायक प्रणाली है। ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ए और बी दोनों में यह प्रचलित थी। नेक्स्ट है, मध्यकाल में टांडा शब्द का प्रयोग किसके लिए किया जाता था? तो देखिए, टांडा जो शब्द है यह बंजारों के कारवां के लिए किया जाता था। जो बंजारों का समूह होता था उसके लिए मध्यकालीन इतिहास में टांडा शब्द कहा जाता है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। बंजारों की काफी महत्वपूर्ण भूमिका रही दिल्ली सल्तनत में भी और मुगल साम्राज्य में भी। जब अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण प्रणाली को शुरू किया तो बाजार में अनाज पहुंचाने का काम इन्हीं बंजारों के द्वारा किया जाता था। क्वेश्चन आता है, बंजारों का इस्तेमाल मार्केट में या बाजार में अनाज लाने के लिए किस शासक ने किया? अलाउद्दीन खिलजी ने किया। और इन्हीं बंजारों का उल्लेख जहांगीर ने भी अपने संस्मरणों में किया है। तो इनके ग्रुप्स को, इनके कारवां को क्या कहा जाता था? इनको टांडा कहा जाता था। ठीक है, नेक्स्ट है, पंचायत समिति किस स्तर पर एक पंचायती राज संरचना का संचालन करती है? यानी पंचायत समिति का ही दूसरा नाम आपको पूछा गया है, या यह बताना है कि पंचायत समिति जो बनती है किस स्तर पर बनती है। देखिए, ब्लॉक स्तरीय जो निकाय होता है उसे खंड स्तर भी कहते हैं, यानी ब्लॉक स्तर भी कहते हैं, और यहीं पर बनती है हमारी पंचायत समिति। त्रिस्तर की सिफारिश करी थी बलवंत राय मेहता समिति जो बनी थी 1957 में, उसमें उन्होंने जो पहला स्तर था वो ग्राम स्तर के बारे में बताया था। ग्राम स्तर पर उन्होंने ग्राम पंचायत की बात करी। उसके बाद उन्होंने ब्लॉक स्तर की बात करी, वहां पर उन्होंने पंचायत समिति बनाने की बात करी, और फिर उन्होंने जिला स्तर पर बात करी जिला पंचायत को बनाने की। तो ब्लॉक स्तर पर जो बनती है वो पंचायत समिति कहलाती है। आंसर हो जाएगा ब्लॉक स्तरीय निकाय, ऑप्शन ए सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट है, वे कौन से मूल अधिकार हैं जो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं, विदेशियों को नहीं मिलते? तो कुछ ऐसे आर्टिकल्स हैं, मौलिक अधिकार हैं जो केवल भारत के नागरिकों के लिए हैं। कौन कौन से हैं? हमने कई बार कवर किया है कि केवल 5 आर्टिकल्स को याद कर लीजिए जो सिर्फ इंडियंस को मिलते हैं। एक है आर्टिकल 15, आर्टिकल 16, 19, 29 और 30। ये 5 आर्टिकल्स हैं जो केवल भारतीयों के लिए हैं। इसके अलावा जितने मौलिक अधिकार हैं वो लगभग सभी विदेशियों को प्राप्त होते हैं, ठीक है, भारतीयों के साथ साथ। आर्टिकल 15 क्या कहता है? आर्टिकल 15 कहता है कि धर्म के आधार पर, मूल के आधार पर, जाति के आधार पर, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। यह सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है। आर्टिकल 16 कहता है कि नियोजन के लिए सभी को समान अवसर दिए जाएंगे, यह भी सिर्फ भारतीयों के लिए है। आर्टिकल 19 में 6 प्रकार की स्वतंत्रताएं हैं, जैसे आप जानते हैं विचार की स्वतंत्रता, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, शांतिपूर्ण सम्मेलन करने की स्वतंत्रता, वो सब आपकी किसमें है? आर्टिकल 19 में। ये भी सिर्फ भारतीयों को मिलता है। आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 जो है वो अल्पसंख्यकों के अधिकार हैं, संस्कृति और शिक्षा से संबंधित। आर्टिकल 29 में अल्पसंख्यकों को भाषा, लिपि या उनकी संस्कृति का जो विकास है उसकी बात कही गई है। और आर्टिकल 30 में अल्पसंख्यकों का शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना और उनके संचालन का अधिकार उनको दिया गया है। तो केवल ये अधिकार हैं जो केवल भारतीयों के हैं, 15, 16, 29, 30 और बीच में 19। ठीक है, नेक्स्ट है, जब दो या अधिक राज्यों के विधानमंडल प्रस्ताव पारित करें कि राज्य सूची के विषय पर कानून बनाया जाए, तब संसद उस मामले के संबंध में किस अनुच्छेद के तहत कानून बना सकती है? कुछ दिन पहले हमने संविधान की डिटेल सीरीज में केंद्र राज्य संबंधों के बारे में बात करी थी और एक कॉन्सेप्ट हमने देखा था, एक टॉपिक हमने कवर किया था कि राज्य सूची के विषय में संसद किस किस आर्टिकल के तहत कानून बना सकती है। कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे जिनके तहत संसद राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाती है। एक आर्टिकल है आर्टिकल 249, इसके अलावा दूसरा आर्टिकल है आर्टिकल 250।
इसके बाद आता है आर्टिकल 252 और फिर आता है आपका आर्टिकल 253। ये चार आर्टिकल हैं जिनके माध्यम से संसद राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है, लेकिन सब में अलग अलग कंडीशन है। 49 के तहत तब बना सकती है जब राज्यसभा उसे ऐसा करने का अधिकार प्रदान कर दे या राज्यसभा ऐसा प्रस्ताव पारित कर दे कि जो वो विषय है जिस पर कानून बनाना है वो राष्ट्रीय महत्व का है, तो तब इसके तहत बनेगा। 250 के तहत तब बनेगा जब देश में आपातकाल लगा हो, राष्ट्रीय आपात जब देश के अंदर लगा हो 352 के तहत। 252 के तहत तब बनेगा जब राज्य अपनी सहमति दे दे, जो आपसे पूछा गया है कि जब दो या दो से ज्यादा राज्य अपनी सहमति दे दें कि आप इस पर कानून बनाइए, और जो वो कानून बनाया जाएगा वो उन्हीं राज्यों पर लागू होगा जिन राज्यों ने अपनी सहमति दी है। तो यहां पर राज्यों के बारे में है तो 252 इसका आंसर हो जाएगा। 249 में भी अधिकार मिलता है, लेकिन किसके माध्यम से? राज्यसभा के माध्यम से। 50 के तहत भी बना सकते हैं, लेकिन कब? जब इमरजेंसी लगी हो। 52 के तहत तब बना सकते हैं जब राज्य अपनी अनुमति उनको दे दे, संसद को दे दे। और 253 के तहत कब बना सकते हैं कानून? 253 के तहत तब बना सकते हैं जब कोई अंतर्राष्ट्रीय कानून लागू करना हो। मान लीजिए कोई अंतर्राष्ट्रीय संधि हो गई और जिस विषय पर वो संधि हुई है वो विषय राज्य सूची का है। अब भारत को तो उसको लागू करना ही है, तो संसद को अधिकार है कि कोई अंतर्राष्ट्रीय कानून को लागू करने के लिए अगर राज्य सूची के विषय पर कानून बनाना पड़े तो आर्टिकल 253 उसे यह अधिकार देता है। ठीक है, तो ये चार आर्टिकल हैं, चारों का अर्थ एक ही है कि केंद्र को अधिकार मिल जाता है राज्य सूची में कानून बनाने का, लेकिन चारों की कंडीशन अलग अलग थी। जैसे यहां पर कंडीशन दी गई ऐसे ही आपको याद करने हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, ब्रिटिश सरकार द्वारा सरकार और देसी रियासतों के मध्य संबंध निर्धारण के लिए निम्नलिखित में से किस वर्ष हरकोट बटलर समिति का गठन किया गया था? देखिए, इसी समिति को शॉर्ट में हमने कई बार पढ़ा है, इसे बटलर समिति के नाम से जाना जाता है। और आपसे पेपर में पूछा गया था कि बटलर समिति का गठन क्यों किया गया था। इसका गठन जो किया गया था सरकार और देसी रियासतों के मध्य संबंधों को और अच्छा करने के लिए किया गया था। ठीक है, बटलर समिति, और यह समिति 1927 में बनाई गई थी। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। कई बार उद्देश्य पूछता है, कई बार वर्ष पूछता है, कई बार सीधा समिति का नाम ही पूछ लेगा कि 1927 में कौन सी समिति बनी थी सरकार और रियासतों के मध्य संबंधों को सुधारने के लिए, बटलर समिति। ठीक है, नेक्स्ट है, वर्ष 1896 में अमेरिका के न्यूयॉर्क में वेदांत सोसाइटी की स्थापना किसके द्वारा करी गई? वेदांत सोसाइटी स्वामी विवेकानंद ने स्थापित करी थी। 1896 में न्यूयॉर्क में इन्होंने इसकी स्थापना करी। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत के बाहर इसकी स्थापना करी गई है। अगली बार सीधा लोकेशन पूछ लेगा, न्यूयॉर्क आपने याद रखना है।
इल्बर्ट बिल का संगठित रूप से विरोध करने के लिए अंग्रेजों और यूरोपियों ने किस एक संगठन की स्थापना करी थी? अब देखिए इल्बर्ट बिल कितनी बार पेपरों में आया है। अब उसी क्वेश्चन से रिलेटेड एक नया क्वेश्चन एग्जामिनर ने बनाया है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के माध्यम से आपको पता चलता रहता है कि जो टॉपिक आप पढ़ते हुए आ रहे हैं, जो कॉन्सेप्ट आप पढ़ते हुए आ रहे हैं, उनसे और क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। इल्बर्ट बिल से शुरू में क्वेश्चन बनते थे, किसके काल में आया, तो आप कहते थे रिपन के काल में आया। फिर आप कहते थे किस वर्ष आया, तो आपने कहा 1882 में आया। फिर एग्जामिनर ने पूछा कि किस वर्ष श्वेत विद्रोह हुआ था या श्वेत विद्रोह किसके काल में हुआ, तो वो भी इसी से जुड़ा हुआ था, वो 1882 में ही हुआ, रिपन के काल में हुआ। अब पूछने लगा है कौन सा संगठन इन्होंने बनाया था। सबसे पहले इल्बर्ट बिल था क्या उसको जान लेते हैं, फिर आपको आगे की सारी बात क्लियर हो जाएगी। देखिए इल्बर्ट बिल जब आया, लॉर्ड रिपन उस समय भारत का वॉइसरॉय था और यह एक बिल लेकर आया। इसमें कहा गया कि जो भारतीय जज थे वो उन मामलों में भी सुनवाई कर सकते हैं जिसमें जो अपराधी है या जिसमें जिसके ऊपर आरोप है वो कोई अंग्रेज है या यूरोप का कोई भी व्यक्ति है। तो अंग्रेजों की सुनवाई का अधिकार भारत के जजों को दे दिया और इसी बिल का फिर अंग्रेजों ने विरोध किया कि कैसे कोई भारतीय हमारी सुनवाई कर सकता है। तो इल्बर्ट बिल क्या था यह आपको पता चला, इसका विरोध किया गया और इसके विरोध में जो विद्रोह हुआ उसे ही श्वेत विद्रोह कहा जाता है। इसके लिए अंग्रेजों ने एक संगठित संगठन बनाया था ताकि विरोध प्रॉपर तरीके से कर सकें और इस संगठन को कहा गया यूरोपियन डिफेंस एसोसिएशन या हिंदी में अगर दे दें यूरोपियन रक्षा संघ। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित वेदों में से किस एक को भारतीय संगीत का मूल कहा जाता है? तो भारतीय संगीत का मूल या भारतीय संगीत का आधार किसको माना जाता है? चार वेद हमारे पास हैं, इसमें जो सामवेद है इसे भारतीय संगीत का आधार या भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। देखिए सामवेद में जो साम है आपका, साम का अर्थ ही होता है गान। ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया? गान। यानी इसके अंदर ऐसी ऋचाएं हैं जिनको आप गा सकते हैं। हमारा जो सबसे प्राचीन वेद है वो है ऋग्वेद। ऋग्वेद में कई सारे मंत्र हैं, कई सारी ऋचाएं हैं। ऐसी ऋचाएं ऋग्वेद की जिनको गाया जा सकता है, उन सब का एक अलग सा संकलन किया गया और उसी को बोला जाता है सामवेद। क्वेश्चन इससे कैसा आता है? एक क्वेश्चन आता है कि सामवेद का संकलन किस वेद पर आधारित है? तो यह ऋग्वेद पर आधारित है। सामवेद कोई अलग से वेद नहीं है। ऋग्वेद की जो जो ऋचाएं गाई जा सकती हैं, संगीत के साथ गाई जा सकती हैं, उन्हीं का संकलन है सामवेद। अब आप इसको कभी नहीं भूलेंगे कि सामवेद का आधार क्या है, आप कहेंगे ऋग्वेद है। ठीक है, जो सामवेद का पाठक करता होता है उसे उद्रात्र बोला जाता है, इसको आपने ध्यान रखना है।
नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन के द्वारा रियासतों के पूर्व शासक की उपाधियों और विशेष अधिकारों को समाप्त किया गया? यानी प्रीवी पर्स की बात हो रही है जिसे इंदिरा गांधी ने समाप्त किया था। जो देसी रियासतें थी, जो उनके राजा महाराजा थे, उनको कुछ सुविधाएं मिलती थी, कुछ विशेष अधिकार मिलते थे सरकार की तरफ से। ये सब प्रीवी पर्स के माध्यम से होता था। 1971 में इंदिरा गांधी के द्वारा संविधान में 26वां संशोधन किया गया और इसके तहत प्रीवी पर्स को समाप्त किया गया। जो देसी रियासतें थी इनके शासकों की उपाधियों को खत्म किया गया और इनके विशेष अधिकारों को भी खत्म किया गया। तो कौन सा संशोधन है? 26वां संशोधन, जो कि 1971 में हुआ था। नेक्स्ट है, कारकोट वंश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा गलत है? तो गलत वाला आपने बताना है। कारकोट वंश, देखिए सबसे पहले कारकोट वंश ने शासन कहां पर किया वो आपको जानना है, तो ही आप इसका आंसर कर पाएंगे। देखिए कश्मीर के ऊपर कुछ प्रसिद्ध वंशों ने शासन किया जिनके क्रम भी पूछ लेता है। एक पेपर में आपसे पूछा गया था कि जो लोहार वंश है इसने कहां पर शासन किया था, तो इसने भी कश्मीर पर किया था। क्रम याद कर लीजिए, कश्मीर पर शासन करने वाले जो प्रमुख राजवंश हैं उनमें से सबसे पहले है कारकोट। कारकोट वंश के बाद कश्मीर पर उत्पल वंश का शासन होता है और उत्पल वंश के बाद लोहार वंश का शासन होता है। ये तीन प्रमुख वंश हैं जो आपको ध्यान रखने हैं मध्यकाल से पहले, ठीक है, जो हिंदू शासन वहां पर चलता था। कारकोट वंश की बात करें, इस वंश का जो संस्थापक था वो था दुर्लभ वर्धन। और दुर्लभ वर्धन इसलिए महत्वपूर्ण है, एक तो इसलिए क्योंकि उसने कारकोट वंश की स्थापना करी, दूसरा जो ह्वेनसांग था वो इसी दुर्लभ वर्धन के काल में कश्मीर में गया था, यह आपको याद करना है। इसी कारकोट वंश का जो सबसे प्रतापी राजा हुए उनका नाम था ललित आदित्य मुक्तापीड़। तो ललित आदित्य मुक्तापीड़ किस वंश के राजा हैं? इसी कारकोट वंश के, और इसका संस्थापक कौन है? दुर्लभ वर्धन। अब जो दूसरा वंश हुआ वो था उत्पल वंश। उत्पल वंश कारकोट वंश के बाद गद्दी पर आया। इस वंश का जो शासक था उसका नाम था अवंती वर्मन। एक तो आपने वो याद करना है। सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो बनते हैं उत्पल वंश को लेकर के वो ये बनता है कि जो कश्मीर की प्रसिद्ध महिला शासिका हुई जिनका नाम है रानी दिद्दा, वो किस वंश की थी? वो इसी वंश की थी, उत्पल वंश की। तो कारकोट वंश से ललित आदित्य मुक्तापीड़ और उत्पल वंश से रानी दिद्दा को आपने याद करना है, ठीक है। और फिर आता है लोहार वंश। लोहार वंश की बात करें, इस वंश का संस्थापक संग्राम राज था और इस वंश का सबसे प्रमुख जो राजा हुआ कश्मीर का वो हर्ष था, ये आपने ध्यान रखना है। और इसी हर्ष का जो दरबारी था उसका नाम था कल्हण, और कल्हण की एक प्रसिद्ध रचना है राज तरंगिणी। तो वो इस हर्ष का दरबारी था। ये हर्ष दूसरा हर्षवर्धन नहीं है, ये कश्मीर का शासक हर्ष है। तो तीन वंशों को हमने देखा, तीनों से जुड़े हुए महत्वपूर्ण बातों को यहीं पर क्लियर किया। अब प्रश्न पे आते हैं।
यह राजवंश कश्मीर में स्थापित था, पहला पॉइंट सही है। ललितादित्य मुक्तापीड इस वंश का महानतम शासक एवं निर्माता था, तो बिल्कुल ये भी आपका सही है। इस वंश का सबसे महान राजा ललितादित्य मुक्तापीड था और प्रॉपर तरीके से इसे बनाने वाला भी यही था। हालांकि संस्थापक अगर पूछेगा तो दुर्लभ वर्धन का नाम आप लेंगे। तो यहां पर आपके दोनों में से कोई भी गलत नहीं है। नेक्स्ट है, वैदिक काल में जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिला को क्या कहा जाता था? तो वैदिक काल में ऐसी महिलाएं जो जीवन भर विवाह नहीं करती थी, अविवाहित रहती थी, इनको अमाजू कहा जाता था। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। ये भी पेपर में पूछा गया है, आपने ध्यान रखना है। एक और क्वेश्चन आता है कि वैदिक काल में जो व्यापार के लिए दूर दूर तक जाते थे उनको क्या कहते थे? तो वैदिक काल में व्यापार के लिए दूर तक जाने वालों को पणि कहा जाता था। वैदिक काल में जो वेदांग पढ़ने वाला होता था उसको क्या कहते थे? वेदांग पढ़ने वाले को उपाध्याय कहा जाता था। इसको भी ध्यान रखना है। जो अपराधियों को पकड़ने वाला होता था वैदिक काल में उसे उग्र कहा जाता था। वैदिक काल में जो नाई होते थे, नाई को वक्ता कहा जाता था। ये कुछ इंपॉर्टेंट शब्दावली जो पूछी जा सकती है। उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री की विभाजन रेखा क्या है? देखिए, उत्तरी सह्याद्री और दक्षिणी सह्याद्री की बात करते हैं। हमारे पास सबसे लंबी जो पर्वतमाला है भारत में वो है हिमालय। हिमालय के बाद जो दूसरी सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है वो है हमारा पश्चिमी घाट। पश्चिमी घाट को सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। तो सह्याद्री किसका अन्य नाम है? पश्चिमी घाट का। और इसी सह्याद्री को दो भागों में बांटा जाता है, एक है उत्तरी सह्याद्री और एक है दक्षिणी सह्याद्री। और दोनों की विभाजन रेखा को 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा कहा जाता है। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। कई बार पेपर में डायरेक्ट पूछा गया है कि 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है, तो ये आपके गोवा से होकर गुजरती है। ठीक है, और किस किस को विभाजित करती है? यह सह्याद्री को उत्तरी और दक्षिणी सह्याद्री में बांटती है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक को लौटता हुआ मानसून कहा जाता है? तो लौटता हुआ मानसून, मानसून वाले वीडियो में मैप के माध्यम से हमने सारे कॉन्सेप्टों को क्लियर किया था। किसके वजह से ज्यादा बारिश होती है, शीतकाल में किसके वजह से होती है, किन क्षेत्रों में होती है। लौटता हुआ मानसून ये कहा जाता है उत्तर पूर्वी मानसून को। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। यही वो उत्तर पूर्वी मानसून है, जब वापस जा रहा होता है तो जाते हुए तमिलनाडु के तटों पर यह शीतकाल में वर्षा करता है। तो उत्तर पूर्वी मानसून के कारण ही तमिलनाडु के तटीय इलाकों में बारिश होती है और इसे ही लौटता हुआ मानसून कहते हैं। ठीक है, शीतकाल में बारिश उत्तर भारत में भी होती है। उत्तर भारत के जो मैदानी इलाके हैं वहां पर होती है। वो किस वजह से होती है? वो पश्चिमी विक्षोभ के कारण होती है। ठीक है, तो दक्षिण भारत में खासकर तमिलनाडु के तटीय इलाकों में जो शीतकालीन वर्षा है वो लौटते हुए मानसून से होती है, इसे उत्तर पूर्वी मानसून कहते हैं। और नॉर्थ इंडिया में जो मैदान है, उत्तर भारत का जो विशाल मैदान है, वहां पर पश्चिमी विक्षोभ से होती है। ठीक है, नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने भारत में अपना पहला कारखाना कहां पर स्थापित किया था? तो अंग्रेजों ने भारत में अपना पहला कारखाना सूरत में बनाया था। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। सूरत में इन्होंने कारखाना लगाने का प्रयास 1608 में किया था। हालांकि सफल नहीं हो पाए, प्रॉपर बना नहीं पाए, क्योंकि उस समय गुजरात की साइड पे ज्यादा अधिकार या ज्यादा जो मजबूत शक्ति थी गुजरात में वो पुर्तगाली थे। पुर्तगाली भारत में पिछले 100 सालों से थे, तो जो उस समय मुगल शासक था जहांगीर, वो पुर्तगालियों के साथ था। 1612 में एक लड़ाई होती है, सुवाली का युद्ध इसको कहा जाता है, अंग्रेजों और पुर्तगालियों के बीच में हुई। इस युद्ध में अंग्रेजों ने पुर्तगालियों को पराजित कर दिया और इसी सवाली युद्ध के बाद जहांगीर ने अंग्रेजों को अनुमति दे दी और उनकी पहली परमानेंट फैक्ट्री सूरत में बनी 1613 में। तो इसको आपने ध्यान रखना है। हालांकि मसूलीपट्टनम में 1611 में उन्होंने बना ली थी, लेकिन वो अस्थायी फैक्ट्री थी, ठीक है। पहला इन्होंने सूरत में ही बनाने का प्रयास किया था और फिर 1613 में यहीं पर बनाया था। किस युद्ध के बाद? सवाली का युद्ध किस किस के बीच हुआ? अंग्रेज और पुर्तगाल, और उसी के बाद इनको मंजूरी यहां पर मिली। राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के तहत किसी जाति को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल कर सकता है? देखिए, एक क्वेश्चन पेपर में आया है, किसी भी क्षेत्र को जनजातीय क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार किसको है? भारत की संसद को है, भारत के राष्ट्रपति को है या भारत के सर्वोच्च न्यायालय को है? तो किसी भी क्षेत्र को जनजातीय क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार भारत के राष्ट्रपति को है। एक तो आपने इसको याद करना है। बहुत जल्द जो हमारा पंचायती राज वाला वीडियो आएगा उसमें हम जनजातीय क्षेत्रों के बारे में भी डिटेल में जानेंगे। इसके अलावा राष्ट्रपति को यह अधिकार है कि वो किसी भी जाति को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल कर सकता है और ऐसा वह आर्टिकल 342 के तहत कर सकता है। ऑप्शन सी सही आंसर यहां पर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जोवियन ग्रह नहीं है? कुछ दिन पहले हमने इनर प्लैनेट्स और आउटर प्लैनेट्स के बारे में बात करी थी। हमारे सौरमंडल के 8 प्लैनेट्स होते हैं, जिनमें शुरुआत के 4 को इनर प्लैनेट्स कहते हैं, बीच में आपकी एस्टेरॉयड बेल्ट आती है और उसके बाद के 4 प्लैनेट्स को आउटर प्लैनेट्स कहा जाता है। इनको बाहरी ग्रह कहते हैं, इनको आंतरिक ग्रह कहते हैं। आंतरिक ग्रहों में आपका बुध हो गया, शुक्र हो गया, मंगल हो गया, पृथ्वी हो गई और पीछे आपके बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण हो गए। जो पीछे के 4 हैं इन्हीं को जोवियन ग्रह भी कहते हैं, उन्हीं का दूसरा नाम है, ठीक है। तो यहां पर हो जाएगा जोवियन ग्रह कौन नहीं है, तो बृहस्पति इधर आएगा, नेपच्यून, शनि दोनों इधर आएंगे, बुध आपका जोवियन ग्रह नहीं है, यह एक आंतरिक ग्रह है। ऑप्शन बी सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो भारत दुनिया का 7वां सबसे बड़ा देश है। भारत के पास दुनिया की कुल कितनी प्रतिशत भूमि है? अगर आपसे ये क्वेश्चन आ जाए तो आप कहेंगे 2.4% भूमि। एग्जैक्ट जो डाटा है वो 2.42% है, तो 2.4 भी आप इसको लिख सकते हैं। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगर हम वर्ग किलोमीटर में देखें तो 32,87,263 वर्ग किलोमीटर भूमि भारत के पास है। पूरी दुनिया में 7वां सबसे बड़ा देश है। भारत से बड़े 6 देश कौन कौन से हैं? पहले नंबर पे रशिया है, दूसरे पे कनाडा, तीसरे पे चाइना, फिर आता है अमेरिका, फिर आता है ब्राजील, फिर आता है ऑस्ट्रेलिया, फिर आता है भारत, और भारत के बाद कौन आता है? भारत के बाद 8वें नंबर पे अर्जेंटीना दुनिया का सबसे बड़ा देश है। ठीक है, तो आपको क्रम भी पता होना चाहिए, प्रतिशत में पता होना चाहिए, नंबर में पता होना चाहिए कितने लाख वर्ग किलोमीटर भारत का क्षेत्रफल है। ठीक है, यहां से भी आपके क्वेश्चन पेपर में बन जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने जीके के 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को यहाँ पर कवर किया, और ना सिर्फ इनको कवर किया बल्कि इनको डिटेल में कहानी के तौर पर एक दूसरे से लिंक करके हमने इस तरीके से पढ़ने का प्रयास किया ताकि आपको सारे क्वेश्चन साथ साथ में ही याद हो जाएं, आपको इनको रटने की आवश्यकता ना पड़े और आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के माध्यम से। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं, और साथ ही आपका स्कोर कितना रहा, 20 में से कितने आपके सही क्वेश्चन हुए हैं वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। Thank you friends.